हेलो गाईस कैसे हो अब लोग मैं हूँ सुमोन आप देख रहे हैं सुमोन टेगनों दोस्तो रेडमी 6,000 रुपीज के अंदर इंडिया में स्मार्ट देश का स्मार्ट फोन लॉंच कर दिया है रेडमी स्थेभे ने और दोस्तो 6,000 रुपीज के अंदर जो सारे स्पेसिपिक मैं साजेस्ट करूँगा कि आप एफोन ले सकते हो लेकिन हर फोन में कुछ न कुछ कमिया होता है तो इस फोन में भी कुछ कमिया है मेरा एफ वीडियो बनने का मकसद ए है कि अगर आप एफोन बाइक करने के लिए जा रहे हो या आप एफोन बाइक करोगे तो आपको पता आप लोगों के साथ मैं सेयर कर रहा हूं तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा फोर प्रोब्लेम जिसके साथ रेडमी 7a इंडिया में लॉंच हुआ है तो वीडियो को लाश्ट तक देखते रहें और डिसलाइक करने से पहले वीडियो को पुराब देख लेना उसके अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करना और इस वीडियो की लाइक टार्गेट राखते हैं 500 लाइक का उमीद है अब लोग पूरे कर दोगे और चैनल में नीव हो तो सस्क्राइब कर देना और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके आल में क्लि अगर रेडमी यहां पे मेटाल देता तो काफी अच्छी बात रहता लेकिन गैस मेटाल नहीं दिया है अपको पॉली कार्बोनेट विल्ट क्वालिटी देखने को मिल चाएगा अगर आपके हातों से फोन गिर जाए तो आपके फोन में क्रेचेस आ सकता है जो की सबसे बड लेकिन गैस फ्रॉंट सेट की तरब आपको 16-9 रेशियो वाला डिस्पले देखने को मिलता है जो की अवी सबी लोगों को पसंद नहीं है 6,000 रूपीस में Realme C2 आपको वाटा ड्रॉब नॉच उपर कर रहा है इन्फिनिक्स स्मार्ट 3 प्लास यहाँ पे भी आपको वाटा ड्रॉब नॉच देखने को मिलता है और सेम कंपिटिसान में Redmi 7A में आपको देखने को मिलता है 16-9 रेशियो वाला डिस्पले तो Redmi यहाँ पे थोड़ा पीछे रह जाता है अगर यहाँ पे वाटा ड्रॉब नॉच यह तो सिंपल नॉच देता तो भी काफी अच्छी बात रहता लेकिन गईस Redmi यहाँ पे 16-9 रेशियो वाला डिस्पले दिया है मुझे नहीं पता क्यों दिया है अगर वाटा ड्रॉब नॉच के सा सोनी का सेंसर दिया है काफी पावर्फुल है काफी अच्छा पिक्चर क्वालिटी भी मिलेगा लेकिन गईस आप सभी लोग जानते हो अभी मार्केट है दिखावा जो दिखता है ओ विखता है तो इंडिया में यही चलता है अगर यहाँ पे डूयल कैमेरा सेटाप देता तो इहाँ पे भी रेडमी थोड़ा आगे चला जाता अगर किसी भी लोग फोन खरीदने आए और ओ देखेगा कि सिंगल कैमेरा है तो अभी के जमाने में सिंगल कैमेरा को ही नहीं खरीदेगा लोग यह नहीं पुछेगा कि यहाँ पे कौन सा सेंसर दिया गया है यहाँ प आपको कोई भी सेंसर इसके लिए नहीं दिया है अगर देता तो काफी अच्छी बात रहता चौता जो कमिया है वहे गईस इसका डिस्प्ले पोटेक्शन दिया है ओ कौन सा ग्लास है ओ स्पेसिफाइट नहीं किया है रेडमी ने अगर इहाँ पे कॉर्णिंग कोरिला ग्ल अगर कॉर्णिंग कोरिला ग्लास का पोटेक्शन देता तो काफी अच्छी बात रहता मैं आपको साजेस्ट करूँगा कि अगर आप एफोन बाई कर रहे हो तो आप ग्लास के उपर एक स्कीन ग्लास चड़ा के रगना बैक केस जरूर इस्तेमाल करना क्यूंकि आपके फोन डिसकाउंड में मिलेगा 5800 रुपीज में देखने को मिल जाएगा और जो 2GB 32GB वह आपको 6000 रुपीज में देखने को मिलता है इसी मांद में अगर आप फोन खरीदते हो तो तो काफी अच्छा दिल है मैं साजेस्ट करूँगा अगर आप 6000 रुपीज में एक फोन खरीदने ऐसे भी इसको चोड़के Realme C2 है, Infinix Smart 3 Plus है, सब कुछ मैं Unboxing, Reviews भी किया हूँ इससादे स्मार्टपोन का, Description में लिंक मिल जाएगा, यहां काड में है, वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो, और बहुत ही जल्दी Redmi 7A का Unboxing भी हमारे चैनल में आ रहा है, तो उसके लिए ज़रू मैं मिलते हैं, अगले एक फ्रेस वीडियो में तब तक हमरे साथ बोलते रहे है, वार्द माता की जय!